जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 फरवरी और 18 फरवरी 2022 के कन्या राशि फल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जो ग्रहों का प्रभाव है वो आपके लिए कैसा रहेगा, जो नक्षत्र हैं वो आपकी दिनचर्या पर कैसा प्रभाव डालेंगे, तो सब कुछ जानेंगे विस्तार से। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 17 फरवरी का दिन, ये गुरुवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि है। मघा नक्षत्र रहेगा। अतिगण नाम का योग बनेगा। इस दिन जो चंद्रमा है वो सिंह राशि में है, यानी आपके बारहवें भाव में चंद्रमा है। सूर्य कुंभ राशि धनिष्ठ नक्षत्र में है। अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक। अठारह फरवरी का दिन, ये शुक्रवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है। पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा सिंह राशि में ही है रात्रि तक। सूर्य कुंभ राशि घनिष्ठ नक्षत्र में है। इसके अलावा इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त होगा वो होगा दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब इन्हीं के अनुसार हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति बेहद मायने रखती है। तो पहले 17 फरवरी की बात कर लेते हैं कि ये दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो जैसा कहा, चंद्रमा आपके बारहवें भाव में बैठे हैं सिंह राशि में। तो इस दिन खुद को उत्साही बनाए रखने के लिए अपनी कल्पनाओं में कोई खूबसूरत और शानदार तस्वीर बनाने वाले हैं आप। आर्थिक तौर पर बेहतरी होगी और इस बेहतरी के चलते आपके लिए जरूरी चीजें खरीदना बेहद आसान हो जाएगा। दोस्तों के साथ, परिवार के साथ मजेदार समय बिताएंगे। विवाह प्रस्ताव के लिए बहुत अच्छा समय है और विवाह प्रस्ताव आने के योग भी बने हुए हैं। इस दौरान आपका प्रेम जीवन भर के साथ में बदल सकता है, यानी प्रेम विवाह के योग बने हुए हैं। आपके सहकर्मी हैं, आपके कनिष्ठ हैं, उनके आप कनिष्ठों के चलते कई तरह के जो तनाव थे, चिंताएं थी, उनको दूर करने का प्रयास आप कर सकते हैं। कुछ नए विचार होंगे, कुछ नए लोग होंगे जिनसे मिलकर आपको अच्छा लगेगा और उम्मीद से ज्यादा भी फल आपको प्राप्त हो सकता है। तो आप कह सकते हैं ये दिन यादगार शामों में से एक ऐसा दिन हो सकता है जिसे आप यादगार बना सकें।
बाकी कन्या राशि के जातक कुछ आध्यात्मिक रूप से भी ज़्यादा सक्रिय रहेंगे, अध्यात्म की तरफ़ भी आपका रुझान बढ़ता दिखेगा। जीवन में धर्म की भूमिका का मूल्यांकन आप कर सकते हैं, यानी धर्म कर्म से ज़्यादा जुड़े रह सकते हैं। किसी धार्मिक यात्रा पर भी जाने का योग बना हुआ है। और देखिए, ऐसी जब रुचि मन में आती है तो बड़ी शांति मिलती है ऐसी रुचियों से, तो उनका पालन करें। अगर आपका मन है तो आप ज़रूर करें। अंदरूनी तौर पर अंदरूनी तौर पर बहुत आनंद की प्राप्ति होगी आपको। परिवार के साथ अपनी खुशियों को साझा करना ना भूलें। आपका जो व्यक्तित्व है वो उससे प्रभावित होता है। दोपहर साढ़े बारह बजे से और दो बजे तक का समय बहुत उत्तम रहने वाला है, बहुत ही शुभ रहने वाला है अगर आप किसी कार्य को करना चाहते हैं तो। और आपका जो भाग्यशाली कलर होगा ना इस दिन, वो होगा क्रीम। क्रीम रंग के वस्त्र आप इस दिन धारण करें, जो आपके कई कामों को बना सकते हैं, कई कामों में आपके लिए सफलता देने वाले हो सकते हैं। अपने करियर को आगे बढ़ाने के सपने को पूरा करने के लिए आपको थोड़ा सा अपने दृष्टिकोण में परिवर्तन भी लाना होगा। सोचने समझने की जो आपकी एक आ, आपका जो दृष्टिकोण है उसमें थोड़ा सा परिवर्तन लेकर आए और फिर देखें आपको बहुत कुछ अलग दिखाई देगा। इसे पाने के लिए बस अपने इरादे मज़बूत रखें और लगातार मेहनत करते रहें। लगातार मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती और एक न एक दिन आप सफलता की सीढ़ी चढ़ते हैं। आपकी सोच सकारात्मक होगी, आपकी मेहनत भी होगी और उसके कारण ही आपको सफलता भी अच्छी प्राप्त होने वाली है। भाग्यशाली दिन है, कहीं से ना कहीं से पैसे ज़रूर आएँगे और पैसे आएँगे, लेकिन अगर आप किसी लॉटरी वॉटरी के चक्कर में हैं तो उस चीज़ों से आपको सावधानी रखनी है, ऐसी चीज़ों से दूर रहना है आपको। आप कुछ दिनों में गाड़ी खरीदना चाहते हैं या संपत्ति खरीदना चाहते हैं, उसके लिए आप लोन वगैरह का अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए अच्छा दिन है लोन अप्लाई करने के लिए। कहीं से अतिरिक्त रकम भी मिलने वाली है, कुछ चीज़ों में बचत भी होती हुई दिखाई दे रही है। तो कुल मिलाकर बहुत अच्छा दिन है, घर पर भी और ऑफिस में दोनों ही स्थानों पर शांतिपूर्ण माहौल रहेगा। शांतिपूर्ण माहौल होगा तो कामकाज में भी मन लगेगा और आपका अनुभव भी बड़ा मजेदार होगा, आप इससे प्रेरित भी होंगे। जो निजी बातें हैं आपकी वो बस आप किसी और के साथ ना बांटें, अपनी निजी बातों को अपने तक ही सम्मिलित रखेंगे तो अच्छा रहेगा। नई ताजगी, नई ऊर्जा का को महसूस करेंगे। अपने काम पर, अपने शब्दों पर गौर करें और कुछ जो चीज़ें आप सुलझाना चाहते थे, कुछ ऐसी चीज़ों की तरफ आपको ध्यान देना होगा। कार्यक्षेत्र में सफलता जरूर प्राप्त होगी और दिन भी काफी अच्छा है। सेहत का थोड़ा सा ध्यान रखें, सेहत का ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। अब 18 फरवरी की बात करते हैं। 18 फरवरी का दिन कैसा है? तो चंद्रमा बारहवें भाव में ही है और जो जातक किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं या फिर आप विदेश से जुड़े हुए हैं या आपका कोई रिलेटिव विदेश में रहता है तो आपके लिए स्थितियाँ बड़ी शुभ होने वाली हैं।
विदेश से लाभ के कई तरह के योग बने हुए हैं। आज अनेक रूप से भी लाभ होने का योग है जो आपके हर्षोल्लास को बढ़ाएगा, आपके दुगुनी वृद्धि में सहायक साबित होगा। अगर किसी तरह का लेन देन करते हैं तो वहाँ ज़रूर थोड़ी सावधानी बरतनी है। कानूनी मसले हैं तो उनमें भी अच्छे हल दिखाई देंगे, चिंता से मुक्ति मिलेगी। कोई पुराने दोस्त से मुलाकात हो सकती है या फिर अचानक से आपको कहीं जाना पड़ सकता है और वहाँ आपकी दोस्त से मुलाकात हो सकती है। दोनों ही सूरतों में अपने किसी मित्र से मिलकर आपको खुशी होने वाली है। व्यापार में नए लाभदायक संपर्क बनेंगे और ऐसे समय में अपने मन को बिल्कुल भी ढीला ना छोड़ें, आलस बिल्कुल न लाएँ। अगर आप आलस करते हैं तो लाभ से वंचित भी रह सकते हैं, तो इस पर आपको ध्यान देना होगा। नौकरी पेशा लोगों को, कुछ लोगों को आज पदोन्नति की संभावनाएँ हैं, चाहे पदोन्नति छोटी मोटी ही क्यों ना हो, लेकिन होगी, जो आपको आर्थिक रूप से स्ट्रांग करेगी, आर्थिक रूप से मज़बूत करेगी। शाम होते होते कई चौंकाने वाली खबर भी मिल सकती है, कामों की भी प्रशंसा होगी। खुलकर, कुल मिलाकर आप खुलकर इस दिन को दिएँगे। जीवन साथी की कुछ बातें आपको ज़रूर परेशान कर सकती हैं। हो सकता है वो कुछ ऐसी बातें आपको बोल दें जो आपको अंदर तक लग जाएँ। तो ऐसी बातों को जब आप सुने तो थोड़ा सा रिलैक्स फील करें, मेडिटेशन करें, ऐसी चीज़ों को इग्नोर करने की कोशिश करें। जो चीज़ें निराशा पैदा करती हैं मन में, उन बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो आपके लिए अच्छी नहीं है, मानसिक तौर पर आपको कमज़ोर बनाती हैं। बाकी पार्टनर के साथ किसी भी बात को लेकर वाद विवाद की स्थिति हो तो दूर रहें, झगड़े नहीं, वरना संबंध बिगड़ सकते हैं, दिन खराब हो सकता है। दिन खराब होगा तो मानसिक अशांति भी मन में रह सकती है। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है। स्टूडेंट्स के लिए दोनों ही दिन अनुकूल हैं। जो हायर एजुकेशन से जुड़े हैं उनके लिए ज़्यादा अनुकूल ये दोनों ही दिन रहने वाले हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।